यूपी में जैसे जैसे उपचुनाव के दिन नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे सियासी पारा बढ़ता जा रहा है। जहां सपा कांग्रेस के करीब आ गई है, तो वहीं बसपा चीफ मायावती ने कांग्रेस के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। जातीय जनगणना और आरक्षण के मुद्दे पर वो लगातार कांग्रेस पर हमलावर है। गेस्ट हाउस कांड पर जिक्र करते हुए मायावती ने सोमवार को सिलसिलेवार ट्वीट पर कांग्रेस का हमला बोल दिया। मायावती ने कांग्रेस को पिछड़ा और दलित विरोधी बताया। उन्होंने कहा कि rahul gandhi का जातीय जनगणना एक छलावा है। बसपा सुप्रीमो ने कहा कि सपा ने 2 जून 1995 में बीएसपी द्वारा समर्थन वापसी पर मुद्दे पर जानलेवा हमला कराया था, तो इस पर कांग्रेस कभी क्यों नहीं बोली, जबकि उस समय केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी, लेकिन उसने अपना दायित्व नहीं निभाया। कांशीराम जी ने को गंभीर हालत में अस्पताल में छोड़कर रात को उनके गृह मंत्री को हड़काना पड़ा था। बसपा ने कांग्रेस के षड्यंत्र को फेल कर दिया। विपक्ष ने भी संसद को घेरा, जब तक जाकर कांग्रेस सरकार हरकत में आई, क्योंकि उस समय कांग्रेस की सरकार की नीयत खराब हो चुकी थी। कुछ भी अनहोनी के बाद यूपी में राष्ट्रीय शासन लगाकर पर्दे के पीछे से अपनी सरकार चलाना चाहती थी, मगर बसपा ने कांग्रेस के षड्यंत्र को फेल कर दिया। इसके साथ ही उस समय सपा के आपदारिक तत्वों के बीच साहित्य समूचे विपक्ष के मानवता और इंसानियत के नाते मुझे बचाने का जो अपना दायित्व निभाया है, वो इस कांग्रेस को बीच बीच में तकलीफ क्यों होती रहती है। मायावती ने कहा कि बीएसपी वर्षों से जातीय जनगणना के लिए पहले केंद्र में, फिर कांग्रेस पर और अब बीजेपी पर भी अपना पूरा दबाव बना रही है। बीएसपी पार्टी वर्षों से इनकी पक्षधर रही और अभी भी है, लेकिन जातीय जनगणना के बाद क्या कांग्रेस एससी, एसटी और ओबीसी वर्गों को वाजिब हक दिला पाएगी, जो एससी एसटी आरक्षण में वर्गीकरण और क्रीमी लेयर को लेकर अभी भी चुप्पी साधे हुए हैं। मायावती ने कल यानी 27 अगस्त को लखनऊ में बसपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाई और मायावती फिर से पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बन सकती हैं। हर 5 साल पर सितंबर में अध्यक्ष का चुनाव होता है और मायावती 18 सितंबर 2003 से लगातार चुनी जा रही हैं। बसपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में चुनाव प्रचार की रणनीति पर चर्चा होगी। इसके अलावा महाराष्ट्र, हरियाणा, जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव पर भी चर्चा हो सकती है। वहीं यूपी के 10 विधानसभा सीटों में उपचुनाव की तैयारी पर मंथन संभव है। आइए जानते हैं क्या था गेस्ट हाउस कांड। मायावती ने 2 जून 1995 को लखनऊ के गेस्ट हाउस में बीएसपी विधायकों की एक बैठक बुलाई। बैठक खत्म होने के बाद मायावती आगे की चर्चा के लिए पार्टी विधायकों के एक चुनिंदा समूह के साथ अपने स्वीट में चली गई। बाकी विधायक कॉमन हॉल में थे। शाम 4 बजे के वक्त करीब 200 लोगों की भीड़ ने गेस्ट हाउस पर हमला कर दिया। कहा जाता है कि भीड़ में सपा के विधायक और समर्थक भी शामिल थे।
उस समय भाजपा के विधायक ब्रह्मदत्त द्विवेदी ने मायावती को वहां से सपा समर्थकों के बीच से बाहर निकाला था। ऐसे ही अपडेट्स के लिए देखते रहिए News World India.